दुनिया भर में हर साल 24 मार्च को वल्ड टीवी डे मनाया जाता है आउजी के देन 1882 में एक टीवी के लिए जिम्मेदार बैक्टिरिया माइको बैक्टिरियम ट्यूबर क्लोसिस की खोज हुई थी दॉक्तर रॉबर्ट कोज ने इस बैक्टिरिया की खोज की जो बैक्टिरिया तपेदक यानि की टीवी का कारण बनता है उनकी ये खोज टीवी के इलाज में मददगार साबित हुई साल 1905 में उन्हें अपनी खोज के लिए नोबिल पुरिसकार से भी सम्मानित किया गया इसके अलावा आज ही के दिन साल 2020 में कोरोना महमारी के प्रसार को रोकने के लिए प्रधान मंती नरेंद्र मोदी ने 21 दिन के लोकडाउन की घोशना की थी देश में कोरोना वारिस से संक्रमित लोगों का आकड़ा 500 से पार होने के बाद ये एहतियाती कदम उठाया गया था इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ जब पूरा देश ठप हो गया था और लोग अपने घरों में कैद हो गये थे वहीं आजादी से पहले के भारत की बात करें तो 24 मार्च का दिन इतिहास में इसलिए दर्ज है क्योंकि साल 1946 में इसी दिन ब्रिटेन का कैबिनेक मिशन भारत आया था कैबिनेक मिशन का मुख्य उदेश भारत में सत्ता के शांती पोड हस्तांतरड की तरीकों और साधनों का पता लगाना सम्मिधान निर्मार मशीनरी के गठन के लिए उपाय सुझाना और अंतरिम सरकार की स्थापना करना था